Hello friends, welcome to my channel. इस वीडियो में हम लोग December 2019 में सीटेट में जितने भी Geography के क्वेश्चंस आए थे पेपर सेकंड में वो देखेंगे। ऐसे ही हम, हमने लास्ट वीडियोस में हिस्ट्री के क्वेश्चंस और सिविक्स के क्वेश्चंस देख लिए हैं। आप लोग जो है वो videos देख सकते हैं, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उन videos का लिंक है। तो चलिए हम अपनी आज की वीडियो शुरू करते हैं। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, which of the following is not a feature of peninsular plateau. निम्नलिखित में से कौन सा प्रायद्वीप पठार का लक्षण नहीं है? First, rivers Mahanadi and Krishna are some of the west flowing rivers in the plateau. इस पठार पर पश्चिम की ओर बहने वाली महानदी और कृष्णा नदियां मौजूद हैं। Second, it lies to the south of northern plains. यह उत्तरी मैदानों के दक्षिण में स्थित है। Third, Aravalli hills border it on the north west side. इसके उत्तर पश्चिम में अरावली श्रृंखला स्थित है। Fourth, it is rich in minerals like coal and iron ore. यहाँ कोयला एवं लौह अयस्क जैसे खनिजों की प्रचुरता है। तो इसमें ऑप्शन फर्स्ट जो है वो करेक्ट है। Rivers Mahanadi and Krishna are some of the west flowing rivers in the plateau. इस पठार पर पश्चिम की ओर बहने वाली महानदी और कृष्णा नदियाँ मौजूद हैं। भारत का प्रायद्वीप पठार सामान्य तौर पर त्रिकोणीय है। यह पश्चिम में पश्चिमी घाट, पूर्व में पूर्वी घाट और उत्तर में सतपुड़ा, मैकाल श्रेणी और महादेव पहाड़ियों से घिरा हुआ है। इसके उत्तर पश्चिम में अरावली श्रृंखला स्थित है। प्रायद्वीपीय पठार उत्तरी मैदानों के दक्षिण में स्थित है। इस पठार में लौह अयस्क तथा खनिज का प्रचुर भंडार पाया जाता है। महानदी छत्तीसगढ़ तथा ओडिशा राज्य से प्रवाहित होकर बंगाल की खाड़ी में गिरती है। कृष्णा नदी का प्रवाह भी पूर्व की ओर है जो बंगाल की खाड़ी में गिरती है, इसलिए यह प्रायद्वीपीय पठार का लक्षण नहीं है। क्वेश्चन नंबर सेकेंड है, which of the following statements about Africa is correct. निम्नलिखित में से कौन सा कथन अफ्रीका के बारे में सही है? First, it is separated from Asia by Ural mountains on the west. इसके पश्चिम में यूराल पर्वत है जो इसे एशिया से अलग करता है। Second, a large part of Africa lies in the southern hemisphere. Africa का बहुत बड़ा भाग दक्षिणी गोलार्ध में स्थित है। Third, it is the only continent through which the Tropic of Cancer, equator and Tropic of Capricorn passes. यह एक ऐसी महाद्वीप है जिससे होकर कर्क, विषुवत तथा मकर रेखाएं गुजरती हैं। Fourth, Gobi desert is located in this continent. Gobi मरुस्थल इस महाद्वीप में स्थित है। तो इसमें ऑप्शन थर्ड जो है वो करेक्ट है। It is the only continent through which the Tropic of Cancer, equator and Tropic of Capricorn passes. यही एक ऐसा महाद्वीप है जिससे होकर कर्क, विषुवत और मकर रेखाएं गुजरती हैं। का विश्व का दूसरा सबसे बड़ा महाद्वीप है जो यूरोप से जिब्राल्टर जल संधि द्वारा अलग होता है। अफ्रीका के पूर्व में हिंद महासागर और पश्चिम में अटलांटिक महासागर स्थित है। अफ्रीका ही एकमात्र ऐसा महाद्वीप है जिससे होकर विषुवत रेखा, कर्क रेखा और मकर रेखाएं गुजरती हैं।
क्वेश्चन नंबर थर्ड है, the southern parts of India particularly Tamil Nadu and Andhra Pradesh receive rainfall in autumn because. Bharat के दक्षिणी भागों विशेषकर तमिलनाडु और आंध्र प्रदेश में शरद ऋतु में वर्षा होती है क्योंकि first, winds move back from mainland to Arabian Sea, पवन स्थल भागों से लौटकर अरब सागर की ओर प्रभावित होती है। Second, winds move back from the mainland to the Bay of Bengal, पवन स्थल भागों से लौटकर बंगाल की खाड़ी की ओर प्रभावित होती है। Third, winds blow from Arabian Sea to Bay of Bengal, पवन अरब सागर से बंगाल की खाड़ी की ओर प्रभावित होती है। Fourth, winds blow from Bay of Bengal to Arabian Sea, पवन बंगाल की खाड़ी से अरब सागर की तरफ प्रभावित होती है। तो इसमें ऑप्शन सेकंड जो है वो करेक्ट है, winds move back from the mainland to the Bay of Bengal, पवन स्थल भागों से लौटकर बंगाल की खाड़ी की ओर प्रभावित होती है। भारत के दक्षिणी भागों विशेषकर तमिलनाडु और आंध्र प्रदेश में शरद ऋतु में वर्षा होती है क्योंकि पवन स्थल भागों से लौटकर बंगाल की खाड़ी की ओर प्रभावित होती है। क्वेश्चन नंबर फोर है, which of the following are block mountains, निम्नलिखित में से कौन भ्रमशोते पर्वत है? फर्स्ट वोस्कोस, वोस्गोस पर्वत, सेकंड हिमालयाज, हिमालय पर्वत, थर्ड अपैलेशियन, अपलेशियन पर्वत, फोर्थ यूरल, यूराल पर्वत। तो इसमें जो ऑप्शन फर्स्ट है वो करेक्ट है, वोस्गोस, वॉसजेस पर्वत। भ्रमशोथ पर्वत या ब्लॉक पर्वत का निर्माण पृथ्वी की ऊपरी सतहों के ऊपर उठने या बहुत बड़े भाग के टूटकर ऊर्ध्वाधर रूप से विस्थापित होने से होता है। The Great African Rift Valley Europe में वॉसेस पर्वत, फ्रांस और जर्मनी की सीमा पर स्थित Black Forest Germany, Salt Range Pakistan आदि भ्रंशोत पर्वत के उदाहरण हैं, ब्लॉक माउंटेन्स के उदाहरण हैं। विकल्प में दिए गए अन्य पर्वत मोड़दार पर्वत के उदाहरण हैं, जो एशिया का हिमालय पर्वत, यूरोप का आल्प्स पर्वत, दक्षिण अमेरिका में एंडीज पर्वत, उत्तरी अमेरिका में रॉकी पर्वत और तथा रूस में यूराल पर्वत आदि है। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ है, statement A, only one side of the moon is visible to us on earth, पृथ्वी से हमें चंद्रमा का केवल एक ही भाग दिखाई पड़ता है। Statement B, the move moons around the earth is about 27 days and takes exactly the same time to complete one spin. चंद्रमा पृथ्वी का एक चक्कर लगभग 27 दिनों में पूरा करता है और लगभग इतने ही समय में वह अपने अक्ष पर एक चक्कर भी पूरा करता है। तो इसमें ये फोर ऑप्शंस दिए गए हैं। ऑप्शन सेकंड जो है इसमें करेक्ट है, both A and B are true and B is the correct explanation of A. इसका मतलब ये है कि दोनों स्टेटमेंट जो हैं वो दोनों ही करेक्ट हैं। पृथ्वी से हमें चंद्रमा का केवल एक ही भाग दिखाई पड़ता है एंड सेकंड, चंद्रमा पृथ्वी का एक चक्कर लगभग 27 दिनों में पूरा करता है और लगभग इतने ही समय में अपने अक्ष पर भी एक चक्कर पूरा करता है। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, consider the statements A B C on metamorphic rocks and choose the correct answer. कायांतरित शैल के बारे में दिए गए कथनों पर विचार कीजिए। First, when igneous and sedimentary rocks are subjected to heat and pressure, they change to metamorphic rocks. आग्नेय और अवसादी शैल उच्च ताप तथा दाब के प्रभाव में कायांतरित शैल में परिवर्तित हो जाती है।
B, metamorphic rocks melt to from molten magma when subjected to great heat and pressure. कायांतरित शैल उच्च ताप और दाब के प्रभाव में पिघलकर द्रवित मैग्मा बनाते हैं। C, marble is a metamorphic rock. संगमरमर एक कायांतरित शैल है। तो इसमें ऑप्शन फोर जो है वो करेक्ट है। A B C all statements are correct. इसमें तीनों ही स्टेटमेंट जो है वो करेक्ट हैं। ताप, दाब एवं रासायनिक क्रियाओं के कारण आग्नेय एवं अवसादी चट्टानों में कायांतरित चट्टान का निर्माण होता है। संगमरमर, स्लेट, एंथ्रासाइट कोयला, नीस, ग्रेफाइट आदि कायांतरित चट्टान के उदाहरण हैं। इसके अतिरिक्त कायांतरित शैल उच्च ताप व दाब के प्रभाव में पिघलकर द्रवित मैग्मा बनाते हैं। इसलिए तीनों ही स्टेटमेंट जो है वो करेक्ट हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन है, on entering which layer of the atmosphere from space do the meteoroids burn up. अंतरिक्ष से प्रवेश करने वाले उल्कापिंड वायुमंडल की किस परत में आने पर जल जाते हैं? फर्स्ट स्ट्रेटोस्फीयर, समताप मंडल, सेकेंड मेसोस्फीयर, मध्य मंडल, थर्ड थर्मोस्फीयर, बाह्य मंडल, फोर्थ एक्सोस्फीयर, बहिर्मंडल। तो इसमें ऑप्शन सेकंड जो है मेसोस्फीयर वो करेक्ट है, मध्य मंडल। अंतरिक्ष से प्रवेश करने वाले उल्कापिंड वायुमंडल की मध्य मंडल परत में आने पर जल जाते हैं। उल्काएं वास्तव में क्षुद्र ग्रह के टुकड़े और धूमकेतुओं द्वारा पीछे छोड़ गए धूल के कण होते हैं, जो प्रकाश की चमकीली घाटी के रूप में दिखाई देते हैं। ये आकाश में क्षण भर के लिए चमकते हैं और लुप्त हो जाते हैं। इसके अतिरिक्त जो उल्कापिंड अच्छे से नष्ट नहीं होते वो चट्टानों के रूप में पृथ्वी पर गिरते हैं, उन्हें ही शूटिंग स्टार्स भी कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर एट है, ट्रांसह्यूमेंस इज रिलेटेड टू, ऋतु प्रवास जुड़ा हुआ है। First, places where settlements develops, ऐसे स्थान जहां बस्तियां विकसित होती हैं। सेकेंड, मूवमेंट ऑफ पीपल, लोगों के आवागमन से। Third, closely built area of houses, घरों के आसपास बसावट से। Fourth, artificial enclosures for keeping small house plants, एक छोटे से घर के पौधे रखने का कृत्रिम अहाता से। तो इसमें ऑप्शन सेकंड जो है वो करेक्ट है, मूवमेंट ऑफ पीपल, लोगों के आवागमन से ऋतु प्रवास जो है वो जुड़ा हुआ है। यह एक प्रकार का पशु चारणवाद या घुमंतुवाद है जो गर्मियों तथा सर्दियों के निश्चित मौसम में पशुओं को चारागाहों के लिए ऋतु प्रवास करते हैं। इसमें पशु चारक झुंड में एक स्थान से दूसरे स्थान पर पशुओं को लेकर जाते हैं। वे सामान्यतः पर्वतीय क्षेत्रों में सर्दियों में और गर्मियों में समतल क्षेत्रों में पशु चराने चले जाते हैं। इसलिए जो ये प्रवास है ऋतु प्रवास से लोगों के आवागमन से जुड़ा हुआ है। क्वेश्चन नंबर नाइन है, consider the statements A and B on permanent winds and choose the correct option. स्थायी पवनों के संबंध में कथन ए और बी पर विचार कीजिए। Statement A, these winds blow constantly throughout the year in a particular direction. ये पवनें वर्ष भर लगातार एक निश्चित दिशा में चलती रहती हैं। Second, westerlies and easterlies are example of these winds. पश्चिम और पूर्वी पवनें इनके उदाहरण हैं। तो इसमें ऑप्शन फोर जो है वो करेक्ट है। दोनों ही statements, statement A and statement B, दोनों ही स्टेटमेंट जो है वो करेक्ट हैं, सही हैं। तो ऑप्शन बी जो, ऑप्शन फोर जो है वो इसमें करेक्ट है। क्वेश्चन नंबर टेन है, Campos in Brazil and Llanos in Venezuela are example of. Brazil के कंपोस और वेनेजुएला के लानोस उदाहरण हैं।
फर्स्ट मेडिटेरियन वेजिटेशन, भूमध्य सागरीय वनस्पति के। सेकंड टेम्परेट ग्रासलैंड्स, शीतोष्ण कटिबंधीय घासस्थल के। Third tundra type of vegetation, tundra प्रकार के वनस्पति के। फोर्थ ट्रॉपिकल ग्रासलैंड्स, उष्ण कटिबंधीय घासस्थल के। तो इसमें ऑप्शन फोर जो है वो करेक्ट है, ट्रॉपिकल ग्रासलैंड्स उष्ण कटिबंधीय घासस्थल के। ब्राजील के कंपोस्ट और वेनेजुएला लानोस के उदाहरण है। उष्ण कटिबंधीय घासस्थल के जो स्थल हैं वो उदाहरण है। क्वेश्चन नंबर इलेवन है, consider the statement A and B about climate and choose the correct answer. जलवायु के संबंध में कथन ए और बी पर विचार कीजिए। Statement A, climate refers to the day to day changes in the atmosphere. जलवायु वायुमंडल में दिन प्रतिदिन होने वाला परिवर्तन है। Statement B, climate of a place is affected only by its altitude and relief. किसी स्थान की जलवायु सिर्फ उसकी ऊंचाई तथा उच्चावच पर निर्भर करती है। तो इसमें ऑप्शन फर्स्ट जो है वो करेक्ट है, दोनों ही स्टेटमेंट जो है वो गलत हैं। दिए हुए दोनों ही कथन जलवायु के संबंध में गलत है। पृथ्वी की सतह के एक क्षेत्र में तापमान, आर्द्रता, वायुमंडलीय दबाव, हवा, वर्षा और अन्य मौसम संबंधी तत्वों की सामान्य स्थिति जब लंबे समय तक बनी रहती है तो उसे जलवायु कहा जाता है। साधारण शब्दों में जलवायु लगभग तीस वर्षों की औसत स्थिति है। जलवायु मौसम से अलग होती है। मौसम वातावरण में दिन की स्थिति होती है। कुछ प्रमुख जलवायु के प्रकार हैं उष्णकटिबंधीय, रेगिस्तानी, शुष्क, शीतोष्ण, ध्रुवीय और भूमध्य सागरीय जलवायु आदि। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है, identify the source of energy from the given features A and B. दिए गए लक्षणों ए और बी के आधार पर ऊर्जा स्रोत की पहचान करें। A, it is a conventional source of energy, यह एक परंपरागत ऊर्जा का स्रोत है। B, this source of energy is release when crude oil is brought to surface. यह ऊर्जा स्रोत तब निर्मुक्त होती है जब अपरिष्कृत तेल को धरातल पर लाया जाता है। तो फर्स्ट है इसमें वैक्स, मोम, सेकेंड बायोगैस, थर्ड नेचुरल गैस प्राकृतिक गैस, फोर्थ जियोथर्मल एनर्जी भूतापीय ऊर्जा। तो इसमें ऑप्शन थर्ड जो है वो करेक्ट है, नेचुरल गैस प्राकृतिक गैस। प्राकृतिक गैस एक परंपरागत ऊर्जा का स्रोत है। प्राकृतिक गैस सामान्यतः कई गैसों जैसे मीथेन, एथेन, ब्यूटेन आदि का मिश्रण है, परंतु इसमें मीथेन गैस 80 से 90 प्रतिशत तक पाई जाती है। प्राकृतिक गैस मुख्यतः जीवाश्म ईंधनों के साथ पाई जाती है। यह गैस तब निर्मुक्त होती है जब अपरिष्कृत तेल को धरातल पर लाया जाता है। प्राकृतिक गैस का उपयोग उद्योग, परिवहन, संचार व्यवस्था, घरेलू कार्यों में तथा विद्युत बनाने में किया जाता है। इसलिए प्राकृतिक गैस के संबंध में ये दोनों ही जो स्टेटमेंट्स हैं वो करेक्ट हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, India's research station Maitri is located in. Bharat का शोध संस्थान मैत्री कहाँ अवस्थित है? First Asia, second Australia, third Antarctica, fourth Europe. तो इसमें ऑप्शन थर्ड जो है वो करेक्ट है, अंटार्कटिका। का शोध संस्थान मैत्री अंटार्कटिका में स्थित है। यह भारत का दूसरा स्थायी अनुसंधान केंद्र है। इसकी स्थापना 1989 में की गई थी। अंटार्कटिका पर भारत का पहला शोध संस्थान दक्षिण गंगोत्री में 1983 से 1984 में स्थापित किया गया था। क्वेश्चन नंबर 14 है, which of the following is not true for minerals. निम्नलिखित में से कौन सा कथन खनिज के संदर्भ में सही नहीं है? First, all minerals are non metallic. सभी खनिज अधात्विक होते हैं। Second, they are naturally occurring substances, ये प्राकृतिक रूप से प्राप्त होने वाले पदार्थ हैं। Third, they have a definite chemical composition, इनका एक निश्चित रासायनिक संगठन होता है। Fourth, they are form in different types of geological environments, ये विभिन्न प्रकार के भूवैज्ञानिक परिवेश में निर्मित होते हैं। तो इसमें ऑप्शन फर्स्ट जो है वो करेक्ट है। All minerals are non metallic, सभी खनिज अधात्विक होते हैं। खनिजों के संदर्भ में कथन फर्स्ट जो है सभी खनिज अधात्विक होते हैं, सही नहीं है। सभी खनिज धात्विक और अधात्विक दोनों प्रकार के होते हैं। धात्विक खनिजों के अंतर्गत लोहा, मैंगनीज, निकेल, कोबाल्ट ये सब आते हैं, जबकि अधात्विक खनिजों के अंतर्गत फेल्सपार, पोटाश, सल्फर आदि आते हैं। इसके अतिरिक्त खनिज प्राकृतिक रूप से प्राप्त होने वाले पदार्थ है, इसका एक निश्चित रासायनिक गठन होता है। ये विभिन्न प्रकार के भूवैज्ञानिक परिवेश में निर्मित होते हैं। क्वेश्चन नंबर 15 है, मैच द फॉलोइंग, निम्नलिखित का मिलान कीजिए। A Narmada valley early republic, Narmada घाटी आरंभिक गणतंत्र। B Vajji hunting and gathering, Vajji आखेट और संग्रहण। C Garo hill cities about 2500 years ago, Garo पहाड़ियाँ लगभग 2500 वर्ष पूर्व के शहर। D Ganga valley the first cities, D Ganga घाटी प्रथम नगर। E Indus and its tributaries early agriculture, Sindhu और उसकी सहायक नदियाँ आरंभिक कृषि। इसमें ऑप्शन 4 जो है वो करेक्ट है। नर्मदा वैली जो है नर्मदा घाटी, उसका करेक्ट मैच है बी हंटिंग एंड गैदरिंग आखेट और संग्रहण। फिर बी वज्जी का करेक्ट मैच है फर्स्ट अर्ली रिपब्लिक आरंभिक गणतंत्र। फिर सी गारो हिल्स का करेक्ट मैच है 5 अर्ली एग्रीकल्चर आरंभिक कृषि। फिर गंगा वैली का करेक्ट मैच है third cities about 2500 years ago लगभग 2500 वर्ष पूर्व के शहर। फिर E Indus and its tributaries का करेक्ट मैच है 4 प्रथम नगर द फर्स्ट सिटीज़। यही हमारी वीडियो का लास्ट क्वेश्चन था। अगर आप लोगों को पूरी वीडियो में कोई भी कहीं पे भी कोई भी डाउट है तो आप लोग नीचे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। Thank you so much and all the best for your paper.